कि जिस तरह नासिक मशूरेग अपने क्लाइमेट के लिए उसे बेस्ट क्लाइमेट सिटी आ जाता है उसी तरह SBI branch के बाजू में रौनक तंदूरी मिसल पर यहां आपको पॉट के अंदर एक कोल का स्मोकी फ्लेवर आएगा मिसल में चलिए देखते हैं किस तरह से बनाते हैं मिसल यह मिट्टी का मट्का है उसमें डाल रहे हैं शेह अब इसमें डालेंगे यह मट उससर जो रहती है अब इन्होंने मिट्टी का एक दिया रख दिया उसी के अंदर अब इस दिया में मखन डालेंगे और एक गर्मा गरम कोईला इसमें आएगा तो जब यह कोईला पड़ेगा तो यह मखन अपना मेल्ट हो करके गुआ पिये देखी इस तरह से स्मोक पैदा कर रहा है अब इसको यह रख देंगे ऐसे डखकर इससे यह स्मोक और मट्टी का सौंधापन उस उस्सल में और स्यों में आ जाएगा प्रिफ्ति रुपेज में दो पाओं और इस तरह से मिसल मिलेगी यह हो गया रस्सा यह उसमें डाल दी उन्हों में तरी अब कुछ दिर पॉट को इसी तरह बन रहने के बाद इसको इननों खोल जाए देखिए अब ये सब रिमूब कर दे रहे हैं अब ये धुवा और गर्मा गरम सेओ और उस्सल को ये प्लेट में नुटाल जाए ये डाल दियानों में रस्सा ये बेसिकली ग्रेवी होती है तीकी ग्रेवी और उसके उपर तेल की तरी लगा दिए ये तरी और इस तरह से इनकी मिसल रेडी हो गई है 50 रुपीज में इस तरह से पॉट के अंदर डालके दे रहे हैं इसका मिठी का सौड़ापन कोईला उस्मोक ये सब उस्मोक फ्लिवर को बढ़ा देगा है हमारे नासिक में अगर मैं मिसल के अगर ग्लॉक बनाओ तो मैं समझता हूं और हर एरिया की अपनी एक स्पेशैलिटी मिसल में हर जगा आप ओल्ड नासिक जाओ न्यू नासिक जाओ अराउंड नासिक के करती है कि यह शॉर्ट वीडियो था होग आप लोग को पसंद आया होगा मिलते नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाए और वीडियो देखने के लिए बहुत-बहुत थैंक्यू वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज सब्सक्राइब करें और आपको इस वीडियो में कुछ कमी लगी हो तो प्लीज कमेंट करके बताएं हम उसे सुधारनी कोशिश करेंगे बाई